अभी इस वक्त हम वन व्हीलर रोड आ, सरकारी आवास में मौजूद हैं, जो कि राष्ट्रीय लोजपा का ये सरकारी दफ्तर है। लेकिन भवन निर्माण विभाग ने इस दफ्तर को खाली करने के लिए अल्टीमेटम दिया है और महज सात दिन के अंदर में पशुपति पारस को ये बंगला खाली करना है, उनका जो ये दफ्तर है इसको खाली कर देना है। अगर सात दिनों के अंदर में इस दफ्तर को खाली नहीं किया जाता है तो बलपूर्वक पशुपति पारस की पूरी पार्टी को और इस बंगले में सामान को यहाँ से निकाल दिया जाएगा। हमारे साथ पशुपति पारस के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्रवण अग्रवाल जी हैं। आप लोगों को अल्टीमेटम दिया गया है सात दिन के लिए, क्या मामला?
नहीं, आज एक चिट्ठी आया है भवन निर्माण विभाग के द्वारा, जबकि मामला पार्टी दफ्तर का जो मामला है वो न्यायालय में लंबित है।
क्या क्यों न्यायालय में क्यों गया मामला, क्यों?
मामला 2021 में पार्टी टूटी, 2021 में जब पार्टी दो भागों में बट गई, पार्टी का जो बंगला चुनाव चिन्ह था, लोक जनशक्ति पार्टी जो मूल नाम था, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने सीज करते हुए दोनों पक्ष को अलग-अलग पार्टियों का नाम और अलग-अलग चुनाव चिन्ह आवंटित किया गया किया। 2021 में उसके बाद हम लोगों ने भवन निर्माण विभाग को पत्र लिखा कि लोक जनशक्ति पार्टी का जो नाम था, चुनाव चिन्ह था, वह सीज कर लिया गया है और हमको राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के रूप में मान्यता दिया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा और राज्य निर्वाचन आयोग बिहार के द्वारा। उसके बाद हम लोग यहाँ लंबे समय से पार्टी कार्यालय संचालित कर रहे हैं, यहाँ हमारी पार्टी कार्यालय चल रही है और लोक जनशक्ति पार्टी का जो नाम था वह सीज कर लिया गया है, इसको राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के रूप में नवीकरण कर दिया जाए। दो साल से ढाई साल से हम लोग पार्टी कार्यालय चला रहे हैं और बीच-बीच में भवन निर्माण विभाग को पत्राचार कर रहे हैं, लेकिन उस पत्राचार का कोई जवाब भवन निर्माण विभाग के पदाधिकारियों ने ना दिया, ना कोई उस पर कार्रवाई की, ना कोई एक्शन लिया। उसके बाद एकाएक आज से चार महीना पहले, तीन महीना पहले किसी एक अन्य पार्टी को या दफ्तर, लोक राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का दफ्तर किसी अन्य पार्टी को आवंटित कर दिया गया। उसके बाद हम लोग किसी अन्य पार्टी को आवंटित कर दिया, किसी अन्य पार्टी, हम किसी का नाम नहीं लेंगे, हम किसी का ऐसे व्यक्ति का हम नाम नहीं लेना चाहते।
अन्य पार्टी किसको? chirag paswan.
को, जिस व्यक्ति को दिया गया वो व्यक्ति कोई बड़ा नेता नहीं है, कोई बड़ी पार्टी नहीं है। उस पार्टी पर आरोप है कि कई लोग उस पार्टी के लोग दर्जनों लोग टिकट बेचने का आरोप, तो वैसे लोगों का नाम हम लेना उचित नहीं समझते। तो निश्चित रूप से उसके बाद मामला न्यायालय में गया। न्यायालय में जब मामला गया, हमारा, हमारे जब पक्षकार, पार्टी के पक्षकार न्यायालय में गए, हमारे वकील जब न्यायालय में गए तो ऑनरेबल जज ने, न्यायाधीश महोदय ने पूछा हमारे वकील से कि आपको खाली करने का कोई नोटिस आया है? हमारे वकील ने कहा हुजूर कोई नोटिस नहीं आया है। तो कोई ऐसा कोई आया है कि खाली कीजिए? नहीं, केवल किसी अन्य पार्टी को आवंटित कर दिया है, हमारा आवंटन रद्द करते हुए, जबकि हम भी राज्य पार्टी का दर्जा प्राप्त है। सरकार का नियम है, राज्य सरकार का रूल नियम है, गाइडलाइन है कि जो भी पार्टी बिहार में राज्य पार्टी का दर्जा प्राप्त रखती है उसको किराए पर भवन निर्माण विभाग कार्यालय चलाने के लिए उपलब्ध कराएगा भवन। तो हम लंबे समय से यहाँ कार्यालय चला रहे हैं। उसके बाद कार्य ऑनरेबल जज ने, न्यायाधीश ने भवन निर्माण विभाग के वकील को और सरकार के महाधिवक्ता महोदय को कहा कि आप चा, चार हफ्ते में, छह हफ्ते में काउंटर एफिडेविट दायर करें, लेकिन आज तक भवन निर्माण विभाग न्याय कान में तेल डाल के सोए हुए है और एकाएक आज चिट्ठी आती है कि एक सप्ताह के अंदर खाली करे, नहीं तो बलपूर्वक खाली कराया जाएगा। हमारा यह कहना है कि न्यायालय से ऊपर कोई नहीं है, न्यायालय से ऊपर देश में कोई नहीं है, ना हम है, ना आप हैं, ना भवन निर्माण विभाग है, ना सरकार है। तो न्यायालय में जो फैसला है, न्यायालय में जो मामला भी लंबित है, हमने कल परसों भी लिख के दिया है भवन निर्माण विभाग को कि मामला न्यायालय में लंबित है। तो भवन निर्माण विभाग को लग रहा है कि हमारा जो राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का पक्ष है वह बेहद ही मजबूत है, जो फैसला आएगा वह राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के पक्ष में आएगा, हमारी किरकिरी होगी, हमारी हार होगी। इसलिए भवन निर्माण विभाग के भ्रष्ट पदाधिकारी किसी न किसी साजिश में संलिप्त होके, किसी न किसी के दबाव में संलिप्त होकर, किसी न किसी प्रेशर में, किसी पार्टी के प्रेशर में, किसी नेता के दबाव में इस तरह का गलत फैसला लिए हैं। इस फैसले को आज पुनः हम लोग कोर्ट गए हैं और कोर्ट में आजकल में सुनवाई होगी। हम और आदरणीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी से आग्रह करेंगे, न्यायप्रिय, जनप्रिय, लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी से कि अविलंब आदरणीय Nitish Kumar जी इस मामले को देखें, इस मामले में हस्तक्षेप करें, गंभीरता से लें, क्योंकि राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी राज्य पार्टी का दर्जा प्राप्त कर रखती है। जो कानून संगत है, जो न्याय संगत है, जो न्यायपूर्ण फैसला है, वह बिहार सरकार दे इस मामले में।
चलिए, तो देखिए, राष्ट्रीय लोजपा की तरफ से भवन निर्माण के ऊपर एक बड़ा आरोप लगाया गया है कि किसी न किसी के दबाव में जो है वो आ, हमारा दफ्तर खाली करवाना चाहती है, जबकि ये मामला जो है वो न्यायालय में लंबित है। अनिकेत कुमार, बिहार तक, पटना।